हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आरके निटिंग करिये सर्थ आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और सुन्दर सा डिजाइन रेक्या है इस डिजाइन को बुनने के लिए मैंने ये वर्धमान वाली वोल ली है और ये टैन नमबर की निडल ली है अगर आप इसको वर्धमान में ओशवाल में रैबिट में गंगा में इन कूल में बनाएंगे तो आप इसके अंदर यहाँ पे टैन नमबर की निडल ली यूज किजिए और आप इसको थ्रिपलाई में बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नो नमबर की सलाई यूज किजीएगा तो बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन के आएगा तो देखे फ्रेंड्स अब इस डिजाइन को बनाना शुरू करेंगे इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे यह 4 के मल्टिपल में फंदे डालके और 3 फंदे पलस किये हैं जैसे पहले 4 फिर से 4 फिर से 4 फिर से 4 फिर से 4 लास्ट में हमारे 3 फंदे रहने चाहिए तो मैंने यहाँ पे 4 के multiple 16 फंदे और उसके अंदर 3 फंदे extra डाले हैं तो मेरे यहाँ पे 19 फंदे हैं तो design बनाना शुरू करेंगे यह सीधी तरफ है अगर आपने किसी project में फंदे बढ़ाने हैं तो आप इस slide में फंदे बढ़ा लेजिए क्योंकि हमारा design बैक साइड से यानि उल्टी तरफ से शुरू हो जाएगा तो यह सलाई हम पूरी यहाँ पे एक रो बेश देने के लिए इसको सीधी बना लेंगे पूरी रो को सीधा बनाते हुए complete करेंगे बहुत ही प्यारा design है और बहुत ही जल्दी जल्दी बन के आता है जितना देखने में सुंदर लगेगा बनाने में उतना ही आसान है design बनाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है और आप मेरे चैनल पर नई है तो प्लेज चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए ये first row है इसको base देने के लिए यहाँ पे इसको पूरी को सीधा सीधा बना के complete करेंगे डिजाइन हमारा back side से बनना शुरू हुआ ये इसलाई हमारी एक बार हीड लेगे starting में border बनाने के बाद अब यहाँ से हम design बनाना शुरू करेंगे ये हमारी back side है design यहाँ से हमारे design की first row है तो ये तीन फंदे सीधे एक दो और तीन फंदे सीधे बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को ऐसे slip करेंगे धागय को अपनी तरफ ही रखेंगे और फिर से तीन फंदे सीधे तो ये फंदा जो हमने slip किया था उसके उपर से धागा आ गया तो यहाँ से दो फंदे नजराएंगे तो ये तीन फंदे सीधे फिर धागा आगे करेंगे ऐसे और इस फंदे को slip कर लेंगे आगे की तरफ से ही ऐसे करेंगे जैसे उल्टा फंदा बनते हैं ऐसे ही इसको slip करेंगे धागय को अपनी तरफ ही रखेंगे और तीन फंदे फिर से सीधे दो तीन फिर धागय अपनी तरफ करेंगे और फिर से एक फंदा से सीधे ऐखेंगे फिर से थागय अपनी थरफ एक फंदा स्लिप करेंगे फिर से लास्ट के तीन फंदे सीधे आपके प्रोजेक्ट में जितने फंदे हों आप ऐसे ही उनके बुनते जाईएगा तीन फंदे सीधे एक फंदा स्लिप अब आएंगे सीधी तरफ सेकिंड रोपर तो यहां पर ध्यान दिजीगा यह तीन फंदे हैं बहुत आसान डिजाइन हो और बनने के बाद बहुत ही प्यारा डिजाइन बन के आता है यह तीन फंदे उल्टे अब जो यह एक तो धागा गुमाया हुआ है और एक यह स्लिप फंदा है इन दोनों के अंदर से ऐसे स्लाइड डालेंगे जैसे उल्टा फंदा बुंते हो इस धागे को ऐसे करेंगे इसको बनाएंगे नहीं ऐसे ही स्लिप कर देंगे फिर तीन फंदे उल्टे अब फिर यह धागा गुमाया हुआ है इसके उपर और यह स्लिप फंदा है तो इसका ऐसे श्लाइड डालेंगे और ऐसे धागा गुमाएंगे इसको बनाएंगे नहीं जैसे उल्टा फंदा बुंते हैं इसको ऐसे ही स्लिप कर देंगे फिर से तीन फंदे उल्टे एक दो और इसको ऐसे ही धागा घुमा के ऐसे ही छोड़ देंगे इसको बुनेंगे नहीं, फिर से तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, अब फिर ये दो फंदे धागा घुमाया हुआ हैं और ये स्लिप फंदा, इसके उपर से ऐसे धागा घुमाएंगे और इसको छोड़ देंगे फिर से तीन फंदे उल्टे तो ये हमारी सेकेंड रूबन के कम्पलिट हुए अब आएंगे हम थर्ड रोपर बैक साइड में तो अब फिर देखिए यहां पे तीन फंदे सीधे एक, दो, और तीन अब जो ये फंदे ही है यहां पे आपको तीन फंदे नजराएंगे दो धागा गुमे हुए और एक फंदा सलिपे तीन इकटे है तो धागा अपनी तरफ करेंगे तीन का एक यहां पे उल्टा बुनेंगे फिर धागा गुमाएंगे दूसरा फंदा बन गया एक बार फिर उल्टा बुनेगे तो ये तीन फंदों से तीन फंदे बन गई फिर धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये तीन फंदे इकठे नजराएंगे इन तीन का एक उल्टा बुनेंगे फिर निडल पे धागा घुमाएंगे ऐसे और फिर से उल्टा फंदा बुन देंगे तो तीन फंदों से फिर से तीन फंदे बन गई धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से जो ये तीन फंदे हैं तीनों का एक बनाएंगे उल्टा फिर धागा गुमाएंगे एक बार फिर उल्टा फंदा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे अब धागा अपनी तरफ करेंगे फिर से ये तीन फंदे हैं तेन का एक बनाएंगे फिर धागा घुमाएंगे इसके उपर से और एक बार फिर बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे लास्ट के तीन फंदें सीधे ये हमारे डिजाइन के 3 रो थे अब आएंगे हम 4th रो तो अब ये 3 फंदे उल्टे हैं और 3 फंदे ये हैं हमारे तीन उल्टे हैं तीन फंदे ये बीच में जो तीन के तीन बनाए थे तो अब यहां पे ध्यान दीजिएगा ये दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे तीन स्टार्टिंग में उल्टे हैं तो यहां पे दो उल्टे बनाएंगे अब धागे को पीछे करतेंगे अब ये एक फंदा ये उल्टा है और एक ये तीन फंदे हैं जो इन में से लेंगे एक ये उल्टा एक ये यहां से सीधा तो दो का एक करेंगे और इस बीच वाले फंदे को सिंगल सीधा बुनेंगे अब ये एक फंदा सीधा और एक ये उल्टा इसको बैक लूप से यहाँ पिछे की साइड से दो का एक करेंगे ऐसे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे अब एक फंदा उल्टा धागा पिछे करेंगे अब ये एक फंदा उल्टा एक ये तीन में से लेंगे सीधा फंदा तो आगे की तरफ से ऐसे दो का एक करेंगे और ये सेंटर का फंदा है इसको सिंगल ही सीधा बुनेंगे अब ये सीधा और एक ये उल्टा इनका दो का एक बनाएंगे बैक लोप से फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा अब हमारे यहाँ पे गैप का एक फं अब ये बीच में फंदा है जो इसको सिंगल ही बुनेंगे अब ये सीधा ये उल्टा इसका दो का एक बैकलोब से बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे ये एक उल्टा और एक ये सीधा आगे की साइड से दो का एक बनाएंगे सीधा फंदा दागा पीछे ही रखेंगे और बीच के फंदे को सीधा बनेगे अब ये सीधा और ये उल्टा इसको बैक लूप से पीछे की साइड से सीधा फंदा दो का एक बना देगे अब दागा अपनी तरफ करेंगे ये एक फंदा उल्टा ये एच टिच है इसको भी उल्टा बनेगे तो चार सलाइया बन चुकी है डिजाइन हमारा नजर आने लगा है अब हम आएंगे बैक साइड में यहां से फिर से डिजाइन दोबारा स्टार्ट होगा चार-चार सलाइयों का डिजाइन है चार सलाइया हमारे बन चुकी है एक बार आपको फिर से डिजाइन बना के दिखाएंगे तो ये तीन फंदे सीधे यहां पर दोबारा से स्टार्ट हो चुका तीन फंदे सीधे धागा अपनी तरफ एक फंदा स्लिप करेंगे फिर से तीन फंदे सीधे, दो, तीन, फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे सीधे, अब धागा अपनी तरफ फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे अब ये जो स्लिप फंदा करते हैं धागा आगे रखेंगे आगे के फंदे सीधे बनाएंगे तो इस फंदे के उपर से धागा ऐसे घूम जाएगा ऐसे तीन फंदें सीधे तो ये मैंने दुबारा से फर्स्ट रो बना के आपको दिखा दी है अब आएंगे सेगिन ड्रो पे सेगिन ड्रो फिर से ऐसे ही करेंगे तीन फंदें उल्टे इस पे धागा घुम जाएगा तो इन ही चार सलाहियों को जब हम बार बार रिपीट करती तो प्यारा सा डिजाइन हमारा ये बन के आ जाएगा किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए लेडिज कार्डिगन में डालिए लेडिज जाकिट में डालिए जैन स्वेटर में डालिए बेवी स्वेटर में डालिए बेवी कैप में डालिए गरल स्टोप में डालिए शोक्स मे डालिए किसी में विडालिए बहुत ही प्यारा डिजाइन बनके आता हूँ चार-चार सलाईयों का डिजाइन है बैक साइड से शुरू होगा चार-चार सलाईयों को रिपीट करते जाएंगे तो ऐसा सुन्दर सा डिजाइन हमारा बनके आ जाएगा देखे फ्रेंट्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आया हो मेरा डिजाइन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लेज वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंट्स ग्रूप में सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को प्रेस की ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिल सके और कमेंट सेक्षिन में आप बताएगा कि आपको मेरा ये डिजाइन कैसा लगा थेंक यू